Hello, good morning all of the students. मैं MANOJ POONIA, UNIQUE SENIOR SECONDARY SCHOOL SIKAR के ऑनलाइन क्लासेज प्लेटफॉर्म पर आपका मोस्ट वेलकम। लास्ट वीडियो में हमने पनोरमा बुक के चैप्टर नंबर फर्स्ट का जो सेकंड पार्ट देखा था, वहाँ पर किस प्रकार महाराज के सामने उसका राजपाट, राज सिंहासन जाने का खतरा पैदा हो गया था, क्योंकि उन्होंने ब्रिटिश ऑफिसर को उसकी इच्छा पूरी करने से रोक दिया था। इसी क्रम में महाराज अपनी राजगद्दी बताने, बचाने के लिए क्या करता है, देखिए। The Maharaj and the Diwan held deliberation over this issue. Deliberation means लिख लेना विचार विमर्श करना, और दीवान है वो पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ। ये राजाओं का जब शासनकाल था तो उस समय दीवान एक महत्वपूर्ण पद होता था। तो महाराज और दीवान के बीच में इस इश्यू पर, इस मुद्दे पर काफ़ी देर विचार विमर्श हुआ। एज ए रिजल्ट, और इस विचार विमर्श का परिणाम ये निकला, a telegram was dispatched forthwith to a famous British company of jewellery in a Calcutta. Dispatched मानी भेज देना, फोरविद मानी तुरंत, और टेलीग्राम यानी अति शीघ्र पहुंचने वाला समाचार। तो ब्रिटेन की एक बहुत ही प्रसिद्ध ज्वेलरी शॉप थी। ज्वेलरी यानी जो जेवरात होते हैं, गहने होते हैं, उनकी बहुत ही एक प्रसिद्ध शोरूम, एक शॉप थी कलकत्ता में। उसको तुरंत एक टेलीग्राम भेजा गया। डिस्पैच मीन्स भेजना, और famous British company of jewelleries in a Kolkata. तो कलकत्ता में प्रसिद्ध दुकान वहाँ पर भेजा गया। अब देखिए क्या हुआ उस दुकान पे, क्या लिख के भेजा था टेलीग्राम में। Send samples of expensive diamonds. Sample मानी नमूने, एक्सपेंसिव मानी महंगे, डायमंड मानी हीरे, रिंग्स मानी अंगूठियाँ, डिफरेंट डिजाइन मानी अलग-अलग आकार की। तो send sample of expensive diamond rings, महंगी हीरों की बनी हुई अंगूठियां हैं जो अलग-अलग डिजाइन की होनी चाहिए, उनके नमूने भेजिए। It is the message send by telegram. ये मैसेज टेलीग्राम के माध्यम से भेजा गया कि कुछ महंगे हीरों की बनी हुई रिंग्स मानी अंगूठियां भेजिए अलग-अलग डिजाइन की।
सम फिफ्टी रिंग्स अराइव्ड, तो तुरंत ही वहाँ से पचास रिंग्स हैं वो पहुँच गई राजा के पास। The Maharaj sent the whole lot to the British officer's good lady, और महाराज ने ये पूरी की पूरी अंगूठियाँ उस ब्रिटिश ऑफिसर की अच्छी पत्नी के पास भेज दी। होल लॉट टू का मीन्स लिख लेना, संपूर्ण, सेंट मानी भेज देना, संपूर्ण बोल दो या पूरी की पूरी अंगूठियाँ, यानी फिफ्टी जो डायमंड रिंग थी वो भेज दी गई ब्रिटिश ऑफिसर्स गुड लेडी के पास। The king and the minister expected, राजा ने और मंत्रियों ने एक्सपेक्टेड किया था, एक्सपेक्टेड मानी आशा की थी, मिनिस्टर मानी मंत्री, कि दुरई सियानी to choose one और टू रिंग्स, कि दुरई सियानी है एक या दो अंगूठी चुन लेगी उनमें से जो भी उसे पसंद आएँगी। And send the rest back, और शेष बची हुई अंगूठियाँ वापस भेज देगी। ये एक्सपेक्टेड किया था राजा ने और उसके मंत्रियों ने। Within no time, within no time यानी कोई समय नहीं लगाया दुरई सियानी ने। और all the Durai Siyani sent her reply, और दुरई सियानी ने अपना रिप्लाई भेजा, उत्तर भेजा। Thank you very much for your gifts, तुम्हारे उपहारों के लिए तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। गिफ्ट्स मानी उपहार। सेंट हर रिप्लाई मीन्स उत्तर देना। इस प्रकार दुरई सियानी ने फिफ्टी रंग रिंग्स थी वो पूरी की पूरी रख ली और रिप्लाई में thank you भेज दिया। ये होता है एक फुलिश राजा। आपको भी पता चल जाएगा, देखो अगली लाइन में किस प्रकार मूर्ख राजा है। In two days a bill for three lakh of rupees, और अगले दो दिन में ही तीन लाख रुपए का बिल आ गया राजा के पास। कहाँ से? फ्रॉम द ब्रिटिश ज्वेलरी। जिस ब्रिटिश ज्वेलरी शॉप को उन्होंने टेलीग्राम भेजा था वहाँ से तीन लाख रुपए का बिल आ गया राजा के पास। The Maharaj was happy, महाराज खुश हो गया। Though he had lost three lakh of rupees, यद्यपि राजा ने तीन लाख रुपए खो दिए, लॉस्ट मीन्स गंवा दिए। He had manage to retain his kingdom, लेकिन वो अपने राज्य को बना बचाने में रहा सफल। रिटेन मानी बचाना, किंगडम मानी साम्राज्य, मैनेज्ड मानी प्रबंध कर लिया उसने अपने राज्य को बचाने का। तो इस प्रकार इस मूर्ख राजा ने उस ब्रिटिश ऑफिसर को खुश करने के लिए थ्री लाख रुपीज हैं वो खो दिए और ऊपर से खुश और हो रहा है। तो इस प्रकार उन्होंने अपना राज्य बचा लिया। तो यहाँ पर इस छोटे से पैराग्राफ में बहुत ही इम्पोर्टेंट और शॉर्ट क्वेश्चन बनता है कि how did the king retain his kingdom, how did the king retain his kingdom, कि राजा किस प्रकार अपने राज्य को बचाने में सफल रहा। तो आंसर सीधा सीधा है, देखिए देखिए किस प्रकार वो अपने राज्य को बचाने में सफल रहा। तो उन्होंने दुरई सयानी को फिफ्टी रिंग्स भेजी, उसने सोचा एक या दो रख लेगी, बाकी शेष भेज देगी। तो फिफ्टी रिंग्स भेजकर उन्होंने अपने राज्य को बचा लिया। चौथा पार्ट देखिए चैप्टर का। The Maharaj tiger hunt continue to be highly successful. Highly successful का मतलब बहुत उच्च स्तर पे सफलतापूर्वक राजा का कार्यक्रम है वो चल रहा था। कौन सा कार्यक्रम? Hunt continued, tiger hunt continued. बाघों का शिकार करना है वो बहुत सफलतापूर्वक चल रहा था। विद इन टेन ईयर्स, दस वर्षों में he was able to kill seventy tigers, और इन दस वर्षों में वो एबल हो गया और उन्होंने मार दिए सेवेंटी टाइगर्स, यानी सत्तर बाघ मार डाले टेन ईयर्स में। टेन ईयर्स तक उन्होंने कोई राजकार्य नहीं किया, केवल बाघों के शिकार पे लगा रहा और वो सफलतापूर्वक चल रहा था उसका प्रोग्राम। एंड then, और तभी, an unforeseen hurdle, unforeseen hurdle means लिख लेना अनदेखी समस्या, brought his mission to a stand still. Mission मानी उसके अभियान में और स्टैंड स्टिल मानी दीवार बनकर खड़ी हो गई। तभी एक अनफोर्सिन हर्डल यानी एक अनदेखी समस्या, बाधा, बाधा भी कह सकते हो हर्डल को, वो उसके अभियान के बीच में स्टैंड स्टिल होकर खड़ी हो गई, एक दीवार के समान आकर खड़ी हो गई। अब राजा क्या करे? ब्रिटिश ऑफिसर को तो खुश कर दिया उन्होंने फिफ्टी रिंग्स भेजकर और अपना किंगडम रिटेन कर लिया, बट ये अनफोर्सिन हर्डल आ गई। तो इसके लिए राजा देखो क्या करता है।
The tiger population became extinct in the forest of Pratibandhapuram. Extinct means लिख लेना लुप्त हो जाना, पॉपुलेशन मीन्स जनसंख्या, फॉरेस्ट मन जानते ही हो जंगल। तो बाघों की जनसंख्या है वो प्रतिबंधपुरम के जंगलों में समाप्त हो गई। अब प्रतिबंधपुरम जो राज्य था उसका, उनके जो अनगिनत जंगल थे और वहाँ बड़ी संख्या में बाघ थे, वो बाघ ही समाप्त हो गए और उनका जो हंड्रेड का जो आंकड़ा था, जो उनका एम था, वो भी पूरा नहीं हुआ। Who knows, कौन जानता है क्या हो गया बाघों को। Whether the tiger practised birth control. Whether का प्रयोग वहाँ होता है जहाँ पर डाउटफुल होता है, जैसे हम ग्रामेटिकल पोर्शन में पढ़ते हैं नरेशन, वहाँ पर इंट्रोगेटिव रिपोर्टेड स्पीच को जोड़ने के लिए दो वर्ड यूज करते हैं हम कंजक्शन के रूप में, इफ और विदर। तो विदर वहाँ यूज होता है जहाँ आगे का स्टेटमेंट डाउटफुल हो, और यहाँ राजा है वो सुनिश्चित नहीं है कि who knows whether the tiger practised birth control, कौन जानता है कि बाघों ने जन्म दर पर नियंत्रण कर लिया हो। प्रैक्टिस्ड बर्थ कंट्रोल मीन्स लिख लेना जन्म दर पर नियंत्रण कर लेना। और या फिर क्या कर लिया होगा, देखो और आया क्योंकि वो डाउटफुल है। कॉमिटेड हरकरी, हो सकता है बाघों ने आत्महत्या करनी शुरू कर दी। हरकरी का अर्थ लिख लेना आत्महत्या, कॉमिटेड मानी कर लेना। हो सकता है बाघों ने जन्म दर पे कंट्रोल कर लिया या फिर आत्महत्या करनी शुरू कर दी। और सिंपली रन अवे, या फिर ये हो सकता है साधारणतः कि बाघ भाग गए होंगे फ्रॉम the state, उसके राज्य से, because they desired, क्योंकि शायद उनकी इच्छा हो गई होगी। दे वर्ड जरूर लिख लेना, दे आया है टाइगर्स के लिए कि टाइगर्स हैं उनकी इच्छा हो गई होगी to be shoot by British hands only, कि उन्हें केवल मरना है ब्रिटिश अधिकारियों के हाथों। अब तीन बातें बताइए, अब कौन सी है ये कौन जानता है, इसलिए विदर का यूज हुआ, डाउटफुल बातें हैं। फिर रिपीट कर देता हूँ, तीन यहाँ पर क्वेश्चन बनता है कि कौन सी अनफोर्सिन है वो एक हर्डल प्रॉब्लम राजा के मिशन के बीच में स्टैंड स्टिल बनकर खड़ी हो गई। तो वो ये है कि या तो वहाँ पर टाइगर हैं, उनकी जनसंख्या है, जो उनकी जन्म दर है उस पर उन्होंने नियंत्रण कर लिया, या फिर हो सकता उन्होंने आत्महत्या करनी शुरू कर दी, या फिर वो जंगल से भाग गए और उन बाघों की इच्छा हो गई कि उन्हें मरना है केवल ब्रिटिश ऑफिसर्स के हाथों।
अब कौन जानता है? तो देखिए राजा इस समस्या से कैसे पार पाता है। यहाँ ह्यूमरस आएगा अगले पैराग्राफ में, कुछ हास्यास्पद बातें आएंगी। One day the Maharaj sent for the Diwan. तो एक दिन राजा ने दीवान को बुलवाया। सेंट फॉर माने बुलवाना। राजा के कोई भी समस्या होती तो वो तो किसको बुलाता? दीवान को। तो दीवान को बुलाया। Diwan Sahib, aren't you aware of the fact? Aware मानी जानकारी होना, फैक्ट मानी तथ्य से, इस बात से। तो दीवान साहिब, क्या तुम्हें पता नहीं है इस बात का कि that thirty tiger still remain to be shoot down by this gun of mine, कि अभी अभी तीस बाघ मारे जाने शेष रह गए मेरी इस बंदूक से। रिमेन मीन्स शेष रह जाना, शूट मानी गोली मारना, गन ऑफ माइन मानी मेरी इस बंदूक से। क्या तुम्हें इस बात की जानकारी नहीं है कि थर्टी टाइगर्स हैं वो रिमेन हैं अभी तक मेरी इस बंदूक से मारे जाने। He asked brandishing his gun. उसने ये बात पूछी तो बंदूक को हवा में हिलाते हुए पूछा। ब्रांडिशिंग मीन्स लिख लेना, हवा में लहराते हुए अपनी गन से। तो राजा ने सीधा सीधा क्वेश्चन पूछा, बट अपनी जो गन थी उसको हवा में लहराते हुए दीवान से क्वेश्चन पुटअप किया कि क्या तुम्हें जानकारी नहीं है अभी तक थर्टी टाइगर्स शेष रह गए इस बंदूक से मारने। Shuddering at the sight of the gun. Gun का ये दृश्य देखकर दीवान है वो सैडरिंग हो गया, डर गया, भयभीत हो गया, कंप कंपा गया। एंड दीवान क्राइड आउट, और दीवान चिल्लाकर बोला, your majesty, मेरे महामहिम, I am not a tiger, मैं टाइगर नहीं हूँ। तो बंदूक का ये दृश्य देखकर दीवान डरा और दीवान के मुंह से निकला कि मैं टाइगर नहीं हूँ। तो राजा को गुस्सा आया और बोला, which idiot would call you a tiger. Idiot मानी मूर्ख, कौन मूर्ख है जो तुम्हें टाइगर कहकर पुकारेगा। No and I am not a gun, और न ही मैं कोई एक गन यानी बंदूक हूँ।
You are neither tiger nor gun. तो दीवान ने कहा, मेरे महामहिम, you are neither tiger nor gun, न तो तुम बाघ हो और न गन हो। दीवान साहिब, I summoned you here for a different purpose. मैंने तुम्हें यहाँ बुलवाया है एक अलग उद्देश्य के लिए। समन्ड मीन्स बुलाना, डिफरेंट पर्पज मानी एक भिन्न उद्देश्य के लिए तुम्हें यहाँ पर बुलाया है। तो देखिए, I have decided to get a married. बोले मैंने अन्य उद्देश्य के लिए बुलाया क्योंकि मैंने निर्णय किया है कि मैं करना चाहता हूँ शादी। डिसाइडेड मानी निश्चय किया है, गेट मैरिड मानी शादी करने का। The Diwan began to bubble even more, और दीवान तो पहले से ज़्यादा बड़बड़ाने लगा। बबल मीन्स बड़बड़ाने लगा, इवन मोर का मतलब पहले से अधिक, और ज़्यादा डर गया। और बोला, योर मैजेस्टी, महामहिम, I have two wives already, मेरे पहले से ही दो पत्नियाँ हैं। वाइव्स मानी वाइफ का प्लूरल बनता है वाइव्स। मेरे तो पहले से ही दो पत्नियाँ हैं। If I marry you, यदि मैंने तुमसे शादी की तो you are my third wife. तो ये ह्यूमरस है। यदि मैंने तुमसे शादी की तो तुम तो मेरी कौन सी पत्नी हो जाओगी, थर्ड। तो राजा को गुस्सा आया, बोला डोंट टॉक नॉनसेंस, बकवास मत करो। नॉनसेंस मानी नासमझी या बकवास, तो नासमझी की बातें ना करो। Why should I marry you, मैं तुमसे शादी क्यों करूँगा। What I want is a tiger, मैं तो शादी इसलिए करना चाहता हूँ कि मुझे तो बाघ चाहिए। I want is a tiger, मैं तो बाघ चाहता हूँ, इसलिए शादी करना चाहता हूँ। तो दीवान फिर नहीं समझा राजा की बात और बोला, योर मैजेस्टी, महामहिम, प्लीज थिंक it over, कृपया करके एक बार फिर पुनर्विचार कर लो इस पॉइंट पर। Your ancestor were married to the sword, ancestor means पूर्वज, सॉवर्ड मीन्स तलवार, तुम्हारे पूर्वजों ने शादी की तलवार से। इफ़ यू लाइक, यदि तुम चाहो तो मैरी द गन, तो आप शादी कर लो गन से। A tiger king is more than enough for his a state. और इस लाइन में शानदार तरीके से राइटर ने सैटायर किया। सैटायर मीन्स व्यंग्य करना।
तो a tiger king is more than enough for this state. इस राज्य के लिए एक पर्याप्त है बाघ राजा ही। It doesn't need a tiger queen as well. इस राज्य को एक बाघ रानी की और आवश्यकता नहीं है। तो ये राजा के कथन पर दीवान द्वारा एक सैटायर व्यंग्य किया गया है कि तुम जैसा एक मूर्ख राजा ही पर्याप्त है इस राज्य के लिए, एक बाघ रानी की आवश्यकता नहीं है। या यूँ कह सकते हैं, आपको ज्योतिषी ने कहा कि आप बाघ से मरेंगे, और कोई यदि बाघ रानी को कह देगा कि वो गाय से या भैंस से मरेगी तो वो उनका शिकार करना शुरू कर देगी। तो ये तो क्रुअल्टी होगी एनिमल्स के प्रति। तो इस प्रकार राजा को उन्होंने व्यंग्य के रूप में कहा, लेकिन ये तो मूर्ख राजा है। The Maharaj gave a loud crack of laughter. Loud crack of laughter का मतलब जोर जोर से हंसना, बिल्कुल दिल खोलकर राजा जोर जोर से हंसा और बोला, I am not thinking of marrying either a tiger or a gun. और अब समझाता है कि मैं ये नहीं सोच रहा हूँ शादी करने की कि एक टाइगर से और एक गन से। मैं टाइगर से या गन से शादी करने के बारे में नहीं सोच रहा हूँ। But a girl from the rank of human beings, मैं तो मानव श्रेणी की एक लड़की से शादी करने के बारे में सोच रहा हूँ। ह्यूमन बीइंग्स मीन्स लिख लेना मानव श्रेणी की, गर्ल्स मीन्स जानते ही हो लड़की, और रैंक मीन्स श्रेणी, कैटेगरी। तो मैं तो मानव श्रेणी की एक लड़की से शादी करना चाहता हूँ। तो फर्स्ट you may, कि मैंने तुम्हें इसलिए बुलाया है। अब राजा उसको कह रहा है कि first you may draw up statistics, सबसे पहला काम तो तुम ये कि गणना करो, स्टैटिक्स मानी गणना करो, of tiger population in the different native states, कि हमारे आसपास के राज्य हैं उनमें कौन से राज्य में कितने कितने बाघों की जनसंख्या है। टाइगर पॉपुलेशन मानी बाघों की जनसंख्या, डिफरेंट नेटिव स्टेट मीन्स आसपास के जो हमारे राज्य हैं उनमें कितनी कितनी बाघों की जनसंख्या है, पहला काम तो ये गणना करके बताओ। नेक्स्ट, और इसके बाद नेक्स्ट आपको ये काम करना है, you may investigate, investigate मानी जांच पड़ताल करना, पता लगाना, If there is a girl, यदि उस राज्य में एक लड़की है, I can marry in the royal family of a state, तो मैं उस राज्य के राजघराने में उस लड़की से शादी करना चाहता हूँ, with a large tiger population, जिसमें बड़ी जनसंख्या में हो वहाँ पर बाघ। रॉयल फैमिली में होनी चाहिए वो लड़की, कॉमन पीपल की लड़की होगी और उससे मैं शादी करूँगा तो उस राज्य का राजा मुझे शिकार करने की परमिशन नहीं देगा। तो आपको मैंने बुलाया है ये दो कामों के लिए। तो यहाँ पर क्वेश्चन बनता है कि राजा ने दीवान को क्यों बुलाया था? क्योंकि राजा ने शादी करने का निर्णय किया था और वो भी एक ह्यूमन बीइंग लड़की से जो उस राज्य के राजघराने में हो, लेकिन सेकंड उसकी कंडीशन ये होनी चाहिए कि उसके राज्य में बड़ी संख्या में होने चाहिए बाघ। नेक्स्ट देखिए, the Diwan followed his orders, दीवान ने उनके आदेशों की पालना की। He found the right girl from a state. Right girls means जरूर लिख लेना, उचित लड़की। तो दीवान ने फॉलोड किया, अनुसरण किया राजा के ऑर्डर का, और शीघ्र ही उसे उचित लड़की मिल गई फ्रॉम ए स्टेट, एक राज्य में, which possessed a large number of tigers, जिसके राज्य में बड़ी जनसंख्या में या बड़ी संख्या में थे बाघ। Possessed a large number of tigers मतलब बड़ी संख्या में बाघों की एक खजाना था वहाँ पर, बड़ी संख्या में बाघ थे। Maharaj Jang Jang Bahadur killed five और सिक्स टाइगर्स। अब ये तो कहानी है, स्टोरी है। दीवान ने आदेश की पालना की, शीघ्र ही एक पड़ोस के राज्य में उचित लड़की मिल गई जिसके राज्य में बड़ी संख्या में बाघ थे, तो तुरंत उसकी शादी हो गई। Maharaj Jang Jang Bahadur killed five और सिक्स टाइगर्स, और महाराज जंग जंग बहादुर पाँच और छह बाघों का शिकार कर लेते थे। Each time he visited his father in law, जब भी वो अपने जाते ससुराल। फादर इन लॉ मतलब ससुर का घर है, वहाँ पर जाते तो प्रत्येक बार ससुराल जाते वक्त पाँच और छह बाघों का वहाँ शिकार कर लेते। इन दिस मैनर, इस तरीके से 99 टाइगर्स स्किन, निन्यानवे बाघों की जो स्किन्स है, चमड़ी है, अडोर्ड मानी सज गई, wall of the reception hall, स्वागत कक्ष की दीवारों पर, इन प्रतिबंधपुरम पैलेस, प्रतिबंधपुरम के महल में।
तो प्रतिबंधपुरम के महल में जो रिसेप्शन हॉल है, स्वागत कक्ष है, वहाँ दीवारों पर 99 टाइगर्स की स्किन है वो अडोर्न कर दी गई, सजा दी गई, सुसज्जित कर दी गई। तो इस प्रकार यहाँ पर किस प्रकार राजा ने अनफोर्सिन हर्डल को दूर किया, ये क्वेश्चन बनता है। तो उन्होंने एक पड़ोस के राज्य की लड़की से शादी की, या यूँ क्वेश्चन बनाइए एक जो इनहिरेंट इनके अंदर जो क्वेश्चन है कि किस प्रकार अपने सौ का आंकड़ा पूरा करने के लिए राजा ने क्या स्टेप उठाया, राजा ने अपने सौ बाघ पूरे करने के लिए कौन सा स्टेप उठाया, कौन सा कदम उठाया। तो उसके लिए उन्होंने एक ऐसे राज्य की राजकुमारी से शादी करने की इच्छा जताई जिसके राज्य में बड़ी संख्या में बाघ हो। तो thank you for watching the video. इसी चैप्टर का लास्ट जो पार्ट नंबर फाइव होगा वो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। तो thank you for watching the video all the students, stay home, stay safe, thank you.